Hello friends, welcome back to my channel the flavour feast. आज हमारा डिश है बॉयल masoor dal, जिसको बंगाली में masoor dal sheddho भी बोलते हैं। So let's start the preparation.
तो दोस्तों, बचपन में मम्मी के हाथ से बनाया हुआ ये डिश मेरा one of the most favourite dish था। अगर कम टाइम में कुछ बनाना होता था तो मम्मी तो ज़रूर ये डिश बनाते थे। ये बहुत ही सिंपल रेसिपी है और उसके लिए इंग्रेडिएंट्स क्या क्या चाहिए हम देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे 1.5 कप जैसा Masoor dal ले लिया, एक मीडियम साइज़ का अनियन ले लिया, 2 Green chillies ले लिया और थोड़ा सा धनिया पत्ता। बस इतना ही चाहिए, इसमें कोई मसाला नहीं चाहिए होता है। अभी Masoor dal को अच्छे से क्लीन करके कढ़ाई में ले लिया और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। यहाँ पे मैं ऐड कर रहा हूँ एकदम थोड़ा सा हल्दी, आप नहीं भी ऐड करेंगे तो चलेगा, ज़रूरी नहीं है। अगर आपको थोड़ा सा अच्छे से कलर लाना है तभी ऐड करना है, नहीं तो बिना हल्दी से ही नॉर्मली ये डिश बनता था हमारे घर में तो हमेशा। अभी मैं 750 ml जैसा वाटर ऐड कर लूँगा दाल को अच्छे से बॉयल करने के लिए। मैं 15-20 मिनट पकाऊंगा हाई फ्लेम में। अगर टाइम कम है तो प्रेशर कुकर में 2-3 सीटी लगा के बना सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कढ़ाई में 15-20 मिनट के लिए बॉयल करके बनाइए, उससे टेस्ट अच्छा आता है। 15 से 20 मिनट तक दाल को बॉयल करने के बाद मैं यहाँ पे देख सकता हूँ कि दाल अच्छे से बॉयल हो गया, जैसे टेक्सचर आना चाहिए ऐसे आ गया। आप लोग ज़रूर बीच बीच में चेक कर लेना कि पानी ना कम पड़ जाए। अगर लगता है कि थोड़ा पानी कम हो गया और बॉयल हुआ नहीं अच्छे से तो आप लोग थोड़ा पानी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे दाल तो मेरा बॉयल हो गया। अभी सर्विंग बाउल में दाल को लेने के बाद हम लोग बारीक कटा हुआ अनियन ऐड कर लेंगे। जो मैंने अनियन रखा था एक मीडियम साइज़ का, एकदम बारीक करके कटा, आप देख सकते हैं। अभी मैं ऐड कर लूँगा बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। आप जैसे तीखा खाते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे 2 मिर्ची ऐड किया। और ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ धनिया के पत्ते, आधा कप जैसा धनिया के पत्ते ऐड कर सकते हो, एकदम फाइनली चॉप करके। अभी मैं लास्टली यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ 1 tablespoon mustard oil. Mustard oil का जो एक स्ट्रॉन्ग पंजेंट फ्लेवर है वो बहुत अच्छा लगता है। अगर आप लोगों को मस्टर्ड ऑयल अच्छा लगता है तभी ऐड करिए। कुछ कुछ लोगों को मस्टर्ड ऑयल का ये जो पंजेंट फ्लेवर है अच्छा नहीं लगता है तो आप उस केस में ऐड मत करिए। लेकिन थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करने से इस डिश का जो टेस्ट है बहुत ज़्यादा एनहेंस हो जाता है। तो दोस्तों देखने में तो बहुत ही सिंपल है, ये बॉयल दाल है और उसमें हमने जो बारीक काटा हुआ अनियन, धनिया पत्ता और मिर्ची ऐड कर दिया, थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल। बट ये जो कॉम्बिनेशन है ये बहुत ही किलर कॉम्बिनेशन है, बहुत ही टेस्टी है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिए। रेसिपी अगर अच्छा लगता है तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए।